हेलो फ्रेंड्स, jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको ब्लाउज फिटिंग करने का बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाली हूँ। अभी तक मैंने आपको जो तरीका बताया हुआ है उससे थोड़ा अलग है। इसके पहले जो मैंने आपको तरीका बताया हुआ है ब्लाउज फिटिंग करने का, उससे भी आप परफेक्ट तरीके से ब्लाउज की फिटिंग कर सकते हो और आज जो तरीका बताने वाली हूँ उससे भी आप अच्छे से ब्लाउज की फिटिंग कर सकते हो। तो आपको ब्लाउज फिटिंग करने में कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आपको बस ये वीडियो पूरा देखना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ब्लाउज को इस प्रकार से रेडी करके रखा हुआ है और देखिए यहाँ मैंने कमर की तरफ फिटिंग नाप डाल दिया है और मार्जिन भी ले लिया है एक्स्ट्रा। अब यहाँ पर देखिए जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर लेंगे और सामने और पीछे का पल्ला जो है उसको यहाँ पर बराबर कर लेंगे सबसे पहले। और ये भी देखना है कि आर्मोल की तरफ आपके दोनों पल्ले बराबर है कि नहीं, अगर बराबर नहीं है तो उसको बराबर कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा दोनों पल्ला सामने का और पीछे का बराबर है, आर्मोल की तरफ भी। अब देखिए यहाँ पर हम इस तरह से रखेंगे इस पल्ले को, जो हमने सेंटर पे मार्किंग किया हुआ है वहाँ पर इस तरह से बराबर मिला के रखेंगे आई पट्टी को। और यहाँ पर देखिए कमर का फोर्थ पार्ट लेंगे सात इंच, अट्ठाईस इंच कमर है तो उसका फोर्थ पार्ट हमने लिया है सात इंच और एक्स्ट्रा यहाँ पे मार्जिन लिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर भी हमारा जो आ, कट से कट मिल रहा है, फिटिंग का जो कट है, और यहाँ पर हम इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक इस तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए जब भी आप ब्लाउज की फिटिंग करेंगे तो सबसे पहले देखिए आस्तीन लगाने से पहले आपको इस प्रकार से फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स को बराबर करना होता है, उसके बाद ही आपको आस्तीन लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हमने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स को बराबर कर लिया, उसके बाद आस्तीन को यहाँ पर अटैच कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए हमेशा की तरह हम शोल्डर के ऊपर से आस्तीन को लगाना स्टार्ट करेंगे। यही से आस्तीन लगाना स्टार्ट करते हैं तो आपका आस्तीन दोनों तरफ बराबर लग जाता है, कहीं पर भी छोटा बड़ा नहीं होता है। तो ये बहुत अच्छा तरीका है आस्तीन लगाने का। तो देखिए यहाँ पर हमने सामने की तरफ आस्तीन को लगाया हुआ है। अब इसको डबल सिलाई लगाएंगे और इस तरफ आएंगे, देखिए शोल्डर की तरफ। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर हम बैक आर्मोल की तरफ आस्तीन को अटैच कर लेंगे इस प्रकार से। देखिए जब भी आप ब्लाउज में आस्तीन लगाते हैं तो आस्तीन का फ्रंट वाला हिस्सा फ्रंट की तरफ आना चाहिए ब्लाउज के और बैक वाला हिस्सा बैक की तरफ आना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से हमने पीछे पल्ले की तरफ आस्तीन को अटैच कर लिया। अब यहाँ पर हम डबल सिलाई चलाते हुए शोल्डर की तरफ आएंगे और यहाँ पर पक्का कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से पक्का कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने एक तरफ आस्तीन को अटैच कर लिया। आस्तीन को अब सीधा करेंगे और देखिए यहाँ पर इस तरह से नाखून से क्रीज कर लेंगे। तो नाखून से क्रीज करने से क्या होता है कि अच्छी फिनिशिंग दिखती है। अब यहाँ पर देखिए दूसरी तरफ हम आस्तीन लगाना स्टार्ट करेंगे। तो दूसरी तरफ इस तरह से हम आस्तीन को लेंगे और देखिए शोल्डर का जो जॉइंट है वहाँ पर इस तरह से रखेंगे और यही से हम आस्तीन को लगाना स्टार्ट करेंगे।
तो चलिए जल्दी से हम यहाँ पर आस्तीन को अटैच कर लेते हैं, उसके बाद इस ब्लाउज की फिटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे। और वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर हमने आस्तीन को इस प्रकार से लगा लिया और यहाँ पर हम डबल सिलाई लगा के यहाँ पर इसको पक्का कर लेंगे। अब आस्तीन को देखिए हमने लगा लिया है, इसको भी सीधा करेंगे और इस तरह से नाखून से क्रीच कर लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ हमने आस्तीन को लगा लिया। अब चलिए इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे और सीधी साइड से इसको जॉइंट करते हुए एक सिलाई चलाएंगे, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से बराबर हमें मिला के रखना है। यहाँ पर देखिए आर्मल के जो जॉइंट्स है वो भी बराबर आमने सामने होने चाहिए, नहीं तो आपका आगे का और पीछे का जो पल्ला है ब्लाउज का वो ऊपर नीचे हो जाएगा, उसके जॉइंट्स जो है ऊपर नीचे आएंगे। इसलिए मैं आपको आस्तीन लगाने से पहले हमेशा ब्लाउज के दोनों पल्लों को बराबर करने के लिए बताती हूँ। तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर आगे का और पीछे का पल्ला बराबर है और यहाँ पर देखिए ये जो आर्मल के जॉइंट्स है, यहाँ पर मैं आपको चौक से बता देती हूँ निशान लगा के, ये इसकी सिलाई है। और यहाँ पर देखिए ये बराबर आमने सामने, इस प्रकार से आपके ब्लाउज में आर्मोल के जॉइंट्स जो है बराबर आमने सामने होने चाहिए, नहीं तो आपके जो ये आर्मोल के जॉइंट्स है वो ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो इसको आपको पहले आस्तीन लगाने से पहले बराबर करना होता है। तो देखिए इस प्रकार से हमने सीधी साइड से किनारे से एक सिलाई लगा दी है और यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको इस तरह से कट कर लेंगे। अब इसको हम उल्टा कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से सीधी साइड से सिलाई लगाने से क्या होता है कि मार्जिन वाला जो हिस्सा होता है उसके धागे दिखते नहीं हैं, वो अंदर की तरफ यहाँ पे पैक हो जाते हैं। तो इस प्रकार से जो हम यहाँ पे सिलाई लगाते हैं इससे ये अच्छी सी फिनिशिंग आती है। मार्जिन वाला जो हिस्सा है वो अच्छे से फिनिशिंग से रहता है और धागे निकलते नहीं हैं। तो इस प्रकार से देखिए हमने ब्लाउज को उल्टा कर लिया। अब यहाँ से बिल्कुल किनारे से एक सिलाई लगा लेना है इस प्रकार से। अब इसी प्रकार से दूसरी साइड भी हमें सीधे साइड से सिलाई डाल के इस प्रकार से साइड से एक सिलाई लगा लेनी है। तो चलिए जल्दी से हम उसमें भी सिलाई डाल देते हैं। फ्रेंड्स, ब्लाउज फिटिंग से संबंधित और भी वीडियोस मैंने शेयर किए हुए हैं अपने चैनल पर, तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर भी इस तरह से सिलाई लगा दी है। तो देखिए इस प्रकार से हमें सीधी साइड से सिलाई डाल के उल्टी साइड पलट के इस प्रकार से दोनों तरफ किनारे से एक एक सिलाई लगा लेनी है। अब इसके बाद देखिए हम अपना नाप वाला ब्लाउज़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये जो आई पट्टी वाला हिस्सा है इस साइड, तो देखिए आई पट्टी से आई पट्टी को बराबर मिला के रखेंगे। तो देखिए जहाँ पर ये आई लगे हुए हैं वहाँ पर हमें इस तरह से बराबर मिला के रखना है जहाँ पर हम आई लगाने वाले हैं। तो देखिए इस प्रकार से आई पट्टी से आई पट्टी मिला के रखेंगे और जहाँ पर हमारे फिटिंग की जो सिलाई लगी हुई है कमर की तरफ वहाँ पर इस तरह से आमने सामने निशान लगाएंगे। अब इसके बाद देखिए ऊपर की तरफ हम चेस्ट का मार्किंग कर लेते हैं। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है तो कैसे लेंगे, इस प्रकार से देखिए आई पट्टी से आई पट्टी को मिला के रखेंगे अब यहाँ पर इस तरह से मिला के रखने के बाद दूसरी तरफ हम चेस्ट की तरफ देखिए इसको मिला देंगे। तो देखिए यहाँ से फिटिंग की सिलाई गई हुई है, वहाँ पर मैंने चौक से निशान लगाया हुआ है। अब देखिए इसको हम इस तरह से बराबर मिलाएंगे। अब देखिए इस प्रकार से पकड़ेंगे और थोड़ा हल्का खींचेंगे दोनों ब्लाउज को, और इस प्रकार से थोड़ा हल्का खींचने के बाद ये चौक का निशान जहाँ पर आ रहा है वहाँ पर हम एक निशान लगा देंगे इस प्रकार से। तो ये हो गया हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट। अब इसके बाद देखिए हम आर्मोल को चेक करेंगे, तो आर्मोल बराबर है कि नहीं इसको भी चेक करना है एक बार। तो देखिए दोनों ब्लाउज के आर्मोल बराबर है, आमने सामने ये चौक के निशान आ रहे हैं और चेस्ट का भी फोर्थ पार्ट यहाँ पर हमने बराबर ले लिया। अब इसके बाद देखिए हम आस्तीन का मोरी का मार्किंग करेंगे। तो इस प्रकार से देखिए पकड़ेंगे आस्तीन को और जहाँ पर ये फिटिंग की सिलाई लगी हुई है वहाँ पर हम इसका मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको चौक से यहाँ पे बता देती हूँ, इस ब्लाउज में इस तरह से यहाँ पे ये फिटिंग की सिलाई लगी हुई है। तो दूसरे वाले हमारे जो ब्लाउज में फिटिंग करनी है हमें वहाँ पर भी इस तरह से मार्किंग करना है। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे तीनों मार्किंग कर ली है। अब तीनों निशानों को मिलाते हुए हमें फिटिंग की सिलाई डाल देनी है। तो चलिए अब तीनों निशानों को मिलाते हुए हम फिटिंग की सिलाई डाल देते हैं। तो देखिए फिटिंग की सिलाई हमने यहाँ पे लगा दी है। अब इसके साइड से हमें एक सिलाई और लगानी है मार्जिन के लिए। तो इस प्रकार से देखिए एक सिलाई हमने और लगा दी है। आप चाहे तो दो तीन सिलाई और लगा सकते हैं, यहाँ मैंने दो ही सिलाई लगाई हुई है। और देखिए फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा धागे होते हैं उनको भी कट कर लेंगे इस प्रकार से। तो देखिए ये हमारी दो सिलाई यहाँ पर लग चुकी है। अब दूसरी तरफ भी हम इसी प्रकार से फिटिंग कर लेते हैं। तो देखिए ये हुक वाला साइड है, तो यहाँ पर हम हुक वाली साइड की तरफ से ब्लाउज की फिटिंग करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से जहाँ पर ये हुक लगा है वहाँ पर इस तरह से बराबर दोनों पार्ट्स को बराबर मिला के रखना है। इस प्रकार से हुक पट्टी से हुक पट्टी को मिला के रखते हुए यहाँ पर जहाँ पर हमारी जो फिटिंग की सिलाई लगी है वहाँ पर इस तरह से चौक से निशान लगाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से ये कमर का फोर्थ पार्ट हो गया। अब इसके बाद हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए ब्लाउज को इस प्रकार से मैंने उल्टा कर लिया इस तरफ भी। अब देखिए फिटिंग की सिलाई है वहाँ पर मैंने एक चौक से निशान लगाया। अब इसके बाद यहाँ पर हुक पट्टी से हुक पट्टी को मिला के रखेंगे और दोनों ब्लाउज को हल्का खींचेंगे और जहाँ पर चौक का निशान आ रहा है वहाँ पर एक चौक से निशान लगा देंगे। तो ये हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से चौक से हमने निशान लगा दिया। अब चलिए इसके बाद हम आस्तीन की मोरी का भी मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से पकड़ेंगे और यहाँ पर बराबर दोनों आस्तीन को मिला के रखेंगे बराबर, और जहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगी हुई है वहाँ पर चौक से निशान लगाएंगे इस प्रकार से। तो देखिए तीनों मार्किंग हो चुकी है। अब इसके बाद यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई डाल देंगे। तो देखिए इस तरफ भी हमने फिटिंग की सिलाई डाल दी है। अब एक्स्ट्रा सिलाई और यहाँ पर लगा देंगे इस प्रकार से।
तो देखिए ब्लाउज की फिटिंग हमने कर ली है। अब लास्ट में हमें एक काम और करना है। देखिए क्या करेंगे, हम अपना नाप वाला ब्लाउज लेंगे और देखिए आई पट्टी से आई पट्टी इस तरह से मिला के रखेंगे और हम इसको नापेंगे कमर को। तो इस प्रकार से देखिए कमर को हमें एक बार ज़रूर नाप लेना है। फिटिंग का नाप आप कितने भी अच्छे से क्यों ना दें, लेकिन एक बार इस तरह से कमर को ज़रूर नापें। तो देखिए यहाँ पर ये आधा इंच एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इस प्रकार से ये बराबर आधा इंच एक्स्ट्रा है, तो इसको भी हमें यहाँ पे कवर कर लेना है, ठीक है। तो दोनों तरफ हमें एक एक सिलाई लगा लेनी है थोड़ी थोड़ी दूरी से। देखिए आधा इंच एक्स्ट्रा आया है तो उसके हिसाब से हमें बिल्कुल एक एक पॉइंट की दूरी से यहाँ पर एक सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों तरफ हमें सिलाई लगा लेनी है एक एक पॉइंट की दूरी से। तो इस प्रकार से देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा दी है। अब हमारी ब्लाउज की फिटिंग परफेक्ट यहाँ पर हो गई है। तो देखिए इस प्रकार से हमारी जो साइड की फिटिंग है बिल्कुल सीधी आई हुई है इस तरफ, और इस तरफ भी देख लेते हैं तो इस तरफ भी हमारी जो साइड की फिटिंग है बिल्कुल सीधी है। तो इस प्रकार से आप ब्लाउज़ से ब्लाउज की फिटिंग कर सकते हैं। अब ये भी बहुत अच्छा तरीका है ब्लाउज फिटिंग करने का। तो फ्रेंड्स ब्लाउज फिटिंग करने का ये तरीका आपको कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.